पिंजौर और कालका शहर में लॉकडाउन के दौरान जहां पूरा शहर बंद है, वहीं शहर के लोगों को बाल कटवाने में भी भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं जो लोग घर में दाढ़ी भी नहीं काट सकते हैं, उनके लिए आने वाले दिन काफ़ी परेशानी के हैं। लेकिन पिंजौर शहर के photographer and cameraman Ashish Wadhwa ने इसका समाधान निकालते हुए घर में ही परिजनों के बाल काटने शुरू कर दिए हैं। कोरोना वायरस के चलते लॉकडाउन के दौरान फोटोग्राफर आशीष वधवा ने अपने पिता और बेटे के घर में ही बाल काट कर उसे गंजा कर दिया है। वहीं आशीष वधवा ने अपने पिता की दाढ़ी भी खुद बनाई। आशीष वधवा ने कहा कि ऐसा उसने पहली बार किया है और उसकी ज़िंदगी का यह सबसे पहला और अलग अनुभव रहा है। Photographer and cameraman Ashish Wadhwa ने कहा कि कोरोना वायरस ने तो उन्हें नाई बनाकर रख दिया है। नाई की दुकानें बंद होने से लोगों की दाढ़ी और सिर के बाल घने हो गए हैं और लोग परेशान हैं और आने वाले तीन मई के अगले फैसले की इंतज़ार में हैं। यदि तीन मई के बाद भी लॉकडाउन बढ़ता है तो लोगों के सिर के बाल कहाँ तक बढ़ने वाले हैं, यह तो अब लोग खुद ही बताएंगे। फिलहाल लोगों के सिर के बाल काफ़ी घने हो गए हैं और दुकानें खुलते ही सबसे अधिक भीड़ नाई की दुकानों में देखने को मिलेंगी।